क्वेश्चन नंबर 21 में पढ़ते हैं। Two long current carrying thin wires both with current I are held by insulating threads of length L and they are in equilibrium as shown in the figure, with the threads making an angle theta with the vertical. If the wires have mass lambda per unit length, then the value of current. तो देखो ये दोनों वायर्स आपस के करंट की वजह से रिपेल हो रहे हैं, that means in दोनों में जो करंट का डायरेक्शन होगा वो अपोजिट होगा। तो अगर हम किसी भी एक वायर के लिए फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं, देखिएगा ध्यान से, दो वायर्स हो गए, तो किसी भी एक की वजह से अगर हम किसी भी एक के ऊपर अगर हम फोर्सेस बनाएं तो लेट से ये हो गया मैग्नेटिक फोर्स। अब मैग्नेटिक फोर्स दो वायर्स के बीच में जो लगेगा वो दोनों वायर्स के डिस्टेंस पे भी डिपेंड करेगा। तो ये वाला डिस्टेंस एल है, ये एंगल थीटा है, ये एल है, ये भी थीटा है, तो ये जो डिस्टेंस आएगी ये आएगी टू एल साइन थीटा के इक्वल। तो मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू हो जाएगी mu naught I one I two, तो आई स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, इनटू लेंथ ऑफ वायर। तो मान लेते हैं कि हम यूनिट लेंथ की बात कर रहे हैं तो वन लिख देते हैं upon two pi D, two pi D, D की जगह आएगा two L sine theta, M G की जगह lambda into one into G हो जाएगा, और टेंशन इस वायर में टी इधर की तरफ हो गया। तो हमें इस क्वेश्चन में बेसिकली I का वैल्यू निकालना है, ठीक है। तो इक्वेशंस बनाते हैं इसमें। तो एक इक्वेशन होगी T cos theta is equal to lambda into G, और दूसरी इक्वेशन आएगी T sine theta is equal to mu naught I square upon four pi L sine theta. तो अगर हम एक इक्वेशन से टी निकाल के दूसरे इक्वेशन में रख दें, या इन दोनों को हम सिंपली डिवाइड कर दें, ठीक है, आई का वैल्यू हमें पता करना है। तो इन दोनों को अगर डिवाइड करते हैं तो हमको मिलेगा tan theta is equal to mu naught I square upon four pi L sine theta and into lambda into G. तो यहाँ से अगर हम आई का वैल्यू लिखें तो tan theta को अगर हम sine theta upon cos theta कर दें तो एक साइन थीटा इंटीग्रेशन रूट के बाहर आ जाएगा, ठीक है, और एक टू भी बाहर आ जाएगा। तो अंदर देखिए क्या बचेगा, अंदर बचेगा पाई लैम्डा G L, ठीक है, एंड डिवाइडेड में होगा म्यू नॉट कॉस थीटा, ठीक है ना। तो देखिए ध्यान से, हमारा ऑप्शन बी करेक्ट आ जाएगा। है तो सिंपली बैलेंस करने वाला क्वेश्चन, बाकी फोर्सेस बैलेंस हुए हैं सिर्फ।